हलो दोस्तो, आज देखते हैं हमकी अटमेटिक साइटाइजर मशीन कैसे बना सकते हम घर पे जो कि एक टस्लेस साइटाइजर मशीन और लिक्विड इस्पेंसर मशीन है देखते हैं उसका एक देम हो देखें जैसे ही आप उसके पास हाथ लेकि जाओगे आपके हाथ पे अपने आप साबून या लिक्विड साइटाइजर आ जाएगा आएज शुरू करते हैं देखते हैं कैसे उसको बनाया जाए इसके लिए आपको एक IR अप्स्ट्रेकल सेंसर लेगेगा जिसके तीन पीन से एक आउटपूट ग्राउंड वी सिसी उसमें एक ट्रांस्मिटर रिसीवर लगा है इंफ्रारेड वाला एक DC BO मोटर जो 300 RPM का है मेरे पास आवलेबल आप दूस्रे RPM का भी उसकर सकते हैं एक मोटर ड्राइवर मॉडिल जो है L298N जिसमें ड्राइवर है उसमें से हम एक ही उसकरने वाल है इसको लगेगा DC पावर सप्लाइ इंपूट 1 एर 2 और आउटपूट मोटर A माइक्रो कॉंट्रोलर की बात करते तो इस बार आर्डिनो नहीं उसकरना है कुछ दूसरा उसकरते है इसलिए है इस बार 80 टाइनी यह है डीजी स्पार्क का कंट्रोलर चोटा सा है उसमें USB भी लगा है और कम पोर्स है हमरे से भी कम पोर्स लगने वाले है इसलिए यह माइक्रो कंट्रोलर में ने चूस किया है सो देखते हैं IR सेंसर कैसे काम करता है सो पहले लगा लेते है पॉजिटिव सपला है देन ग्राउंड आहिए इसको एक बार टेस्ट करके देखते है इसको पावर अन कर दिया है और आप देख सकते हैं जैसे मैं इसके पास हाथ लेकी जाता हूँ यह डिटेक कर लेता है और यह green light जल जाती है तो देखते है voltage level कैसे होते है तो देखिए अभी 4.77 voltage और मैं इसके पास जब हाथ लेके जाता हूँ तो voltage level कम हो जाती है यह यह अनि low level trigger है जब आपके आप इसके पास हाथ लेके जाओगे तो यह voltage low कर देगा इसको microcontroller के pin को लगाना है pin no.2 को यह एक diagram है यह से आपको connection बना लेने है आई यह देखते है कैसे setup करते है इस microcontroller को यह link copy कर दिजिए मैंने description में दे दिया है आडिनों का software open कर दिजिए उसमें file preferences और यह link को इसमें paste कर दिजिए ok कर दिजिए दें tools में जाके boards में जाके आपको दिखना है contributed में और इसमें इसमें डिजी spark के board को आपको install करना है इसके बाद में मैं आपको driver का link देता हूँ description में वो आपको download करने है और install करने है windows के drivers जो bootloader के drivers है इसके चलिए इसको install कर लेते हैं yes next yes finish देख लेते device manager में एक बार की driver बरावर से ठीक से install हुआ है कि नहीं एक बार model connect करके देखिए वो इदिया पर दीखना चाहिए हो गया है चो देखते है program को अभी so motor के input pin 2 P0 को लगाया है pin 1 को P1 को लगाया है और sensor के output pin को P2 को लगाया है microcontroller के अगर आप dg spark यूज कर रहे है तो आपकी ये configuration यूज कर सकते है अगर आपको Arduino का board यूज करना है तो आपको ये code uncomment करना पड़ेगा और यूज करना पड़ेगा और यूज करना पड़ेगा और पहला वाला code delete कर दिजेगा अगर Arduino का यूज करना है तो नीचे वाला uncomment करके so ये दो variable है setup में आप देख सकते कि motor 1 का pin और motor और इंपुट्ट्ट्ट्ट्ट्ट मोड में set कर दिया है और sensor का pin input के लिए set कर दिया है loop में देख सकता है कि हम sensor का value read कर रहे है और अगर उसका value low होता है और old value उसके आत्मे compare नहीं होता है तो loop के अंदर जाए और dispenser को pull कीजिए नीचे so motor को एक direction में घुमाना है फिर 550 millisecond के बाद रोक देना है फिर 500 millisecond के बाद फिर से motor को उल्टा घुमाना है so dispenser का shaft उपर आ सके और फिर से motor रोक देना है ऐसा ही यह loop है और यह घुमते रहेगा so देखते इसको program करते है अभी compile कीजिए board select कीजिए इस पार्क default compile करने के बाद ही आपको USB cable लगाना है जब यह notification आएगा तब जिसके आप right side की वीडियो में देख सकते हैं कि मैंने cable connect कर दिया है और यह program हो गया जटके से एक बार try कर लेते हैं चल रहा है थिक से दिखी जैसे हम हाथ उसके आगे लेके जाते हैं तो motor एक डारेक्शन में घुमते है फिर उल्टा घुम जाती है तो यह चल रहा है एक box ले लिग लिग लिजिजिए करना पड़े तो हम आराम से उसको कोल सकते हैं तो ऐसे हम धागा लगा लेजिए motor से अभी हमने इसको glue stick से अंदर चिपका लेना है motor को और धागे भी लगा लेना है हमें यह assembly पीछे glue gun से चिपकानी है तो ऐसे मैंने चिपका लिया अभी और धागा भी आटेच कर लिया है और IR sensor भी अटेच कर लिया है इसको हमें पार्च वोल्ड का adapter लगाना है पावर के लिए दिखते एक फ्रेक्टिकल डेमो जैसे आपना आता है इसके पास लोगी जाते है तो वह अपने आप dispense कर देता है क्योंकि वह धागा पीछे कुछ रहा है उसको motor स इसे आप आसानी से यह कोज़े जर्पे बना सकते हैं मैं इस अभी पार्च के description में links दे देता हूँ अगर आपनी चैनल को subscribe नहीं किया है तो please subscribe कर लिजिए notification call किजे घंटा वजाईए for English please check my another YouTube channel name is Sachin Bangale thank you please check all links in description below